Hey everyone, आज हम बात करेंगे कि QuickBooks Online में हम Supplier कैसे इंपोट करेंगे So first of all मैं अपनी सिस्टम में जितने Supplier है वो आपको दिखा दू So you can see that यहाँ total 34 Supplier है Now import करने के लिए हम जाएंगे Settings में यहाँ हमारे पास Option इंपोट डाटा का अब जैसे ही वहाँ क्लिक करेंगे आपके पास देरे सारे ओप्शन्स होगे तो आप इतनी चीज़े इंपॉर्ट कर पाएंगे ओके एज ओफ नाओ हम सिफ बात करेंगे सप्लाइस की तो हम सप्लाइस पे क्लिक करेंगे अब देखिए यहां से आप एक फाइल भी डाउलोड कर सकते हैं बाइप क्लिकिंग ओन डाउलोड सेंपल फाइल अब सेंपल फाइल क्या है वहाँ आपको अलग-अलग डेटा मिलेगा लाइक आपको अलग-अलग फॉल्म मिलेगी वहां ओल्ड़ेडी फिल डेटा होगा तो अब याद रखना है कि यहां सिर्फ नेम वाला जो कॉलम है वह कंपल सरी है ना मैं ब्राउस करूंगा इन जो मेरी फाइल अल्ड़ेडी रेडी है वह मैं सेलेक करके ओपन कर दूंगा थोड़ा लोड होगा इन यहां आपका नेक्स्ट बटन इनेबल हो जाएगा जस्क्लि बिलेंस एक बार आप चेक कर देंगे देन आफटर आपको सिंपली नेक्स पे क्लिक करना है अब आपको एक बार देटा यहां रीड कर देना यहां लिखा है नाइन सप्लाइडी तो बी इंपोर्टेड एंड एक बार आप प्रोपर देख रहे ना उसके बार आपको सिंपल पर क्लिक कर देना है अब जैसे इंपोर्ट करेंगे फोड़ा प्रोसेस होगा ओके डिपेंज ओन यूर डेटा अब यह हमारा आ गया यहां एज यू कैन से नाइन ओफ नाइन सप्लार सक्सेस्पुली इंपोर्टेड नाओ में अगें सप्लार आपको दिखा दो तो देखें पहले 34 थे अब 9 मिला के हमारे हो जाएंगे 43 ओके सो इंदीज बें विकवें इंपोर्टेड सप्लार इन क्विक बॉप्स ओनलाइं आपको दियान रखना है कि जो भी सेंपल फाइल या जो भी फाइल आप इंपोर्ट कर रहे हो उसमें नेम जो होगा वो कंपलसरी फिल्ट प्रिए सबस्क्राइब धिधन न लेगा थैंपना धनलाइब शॉब्स्क्राइब थैंक यू